तो ये हमारे पास आई है TVS की Centra bike, इसमें current problem है। तो आज हम आपको दिखाएंगे कि आपकी बाइक में अगर current problem है तो उसे कैसे ठीक करें एकदम बिल्कुल चुटकियों में। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किए हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो शुरू करते हैं हम, सबसे पहले जड़ से शुरू करेंगे हम। ये मैग्नेट कॉयल जो स्टार्टिंग कॉयल है, इसमें एक लाल पे ब्लैक पट्टी, ये देख सकते हैं वायर, ये एक और इस साइड एक दिखाते हैं, ब्लैक पे रेड पट्टी, ये वायर, ये दोनों वायर को हम एक छोटे से वायर के टुकड़े से आपस में शॉर्ट करके चेक करेंगे। अगर करंट आ रहा है इसमें तो ये हमारा कॉयल ठीक है। तो दिखाते हैं, ये देख सकते हैं एक छोटा सा वायर है, इसमें हम दोनों को आपस में टच करेंगे, अगर स्पार्क हो रहा है तो हमारा ये मैग्नेट कॉयल ठीक है। सबसे पहले हम मैग्नेट कॉयल को चेक करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। तो हमने मैग्नेट कॉयल को चेक किया, हमारा कॉयल ये ठीक है, एकदम स्पार्क हो रहा है। तो ये पिकअप कॉयल यहाँ से देख सकते हैं, एक ब्राउन और एक सफ़ेद, दो वायर इसमें है। हम पिकअप कॉयल को चेक कर लेंगे। पिकअप कॉयल में हम मल्टीमीटर से ही इसे चेक करेंगे, कंटिन्यूटी पे सेट करके 190 210 रीडिंग आना चाहिए। तो हमने चेक किया है, इसमें बिल्कुल ठीक है ये पिकअप कॉयल। और CDI को चेक करने से पहले हम यहाँ चेक करेंगे इस वाले वायर में, यहाँ से CDI का करंट आता है। तो यहाँ एक तार लगाकर चेक कर लेंगे, अगर हमारे ये इस वायर में करंट आ रहा है तो हमारा CDI बिल्कुल परफेक्ट है। अगर नहीं आ रहा है तो CDI को हमें चेंज करना पड़ेगा। लेकिन हम यहाँ सबसे पहले चेक करेंगे कि हमारा CDI ठीक है या नहीं। हमारा यहाँ करंट आ रहा है बिल्कुल एकदम ठीक तरीके से, तो इसका मतलब कि हमारा CDI, pickup coil और मैग्नेट कॉयल ठीक है। हमारा ये lead coil, high tension coil, ये इसे एक बार चेक करा देते हैं कि ये करंट दे रहा है या नहीं दे रहा है। फिर ऐड करके दूसरी कॉयल ऐड करके आपको दिखाते हैं। तो ये देख सकते हैं हम इसमें किक अप्लाई कर रहे हैं, इसमें करंट नहीं आ रहा है। फिर हम दूसरा चेंज करके आपको दिखाते हैं। ये देख सकते हैं हमने दूसरा चेंज कर दिया है, इसमें देख सकते हैं कितना बढ़िया स्पार्क आ रहा है। तो हमारी बाइक का ये हाई टेंशन कॉयल हमने इसे चेंज कर दिया है। देख सकते हैं ये सेकंड, वो भी सेकंड था, हमने इसे चेंज करके बाइक के करंट प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिए हैं। प्लग को फिट करके आपको किक मारकर स्टार्ट करके दिखाते हैं। ये देख सकते हैं हमने ये एक किक मारा, हमारी बाइक स्टार्ट है। देख सकते हैं एकदम बढ़िया तरीके से चल रही है। तो इसी तरह से आप भी चेक कर सकते हैं, अपनी बाइक के करंट प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।
ऐसे टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो हमारी बाइक बिल्कुल रेडी है। इसमें टंकी फिट कर लेते हैं, टंकी को एडजस्ट कर लेते हैं, कस लेते हैं। टंकी, साइड पैनल, सीट, सारी चीज़ों को फिट करने के बाद दिखाते हैं कि किस तरह से हमने बाइक के स्टार्टिंग प्रॉब्लम को चुटकियों में सॉल्व किया। तो हमने साइड पैनल और टंकी को फिट कर दिया है। अब इसमें सीट फिट कर लेंगे। हमारी बाइक बिल्कुल एकदम रेडी है। तो इसी तरह से आप भी अपनी बाइक के करंट प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं बिल्कुल एकदम आसानी से। जब भी आप करंट प्रॉब्लम को चेक करें तो जड़ से चेक करें, मैग्नेट कॉयल, फिर पिकअप कॉयल, फिर हाई टेंशन CDI, एक एक करके सारे कॉयल को चेक करके आप एकदम बिल्कुल आसानी से अपनी बाइक के स्टार्टिंग प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो देख सकते हैं हमारी बाइक बिल्कुल एकदम रेडी है, एकदम सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। ये देख सकते हैं हमने सारे पार्ट को असेंबल कर दिया। तो वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद।